जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह में सबसे पहले बात होगी CM Yogi की, दूसरी खबर में बात करेंगे Bottle Baba की, तीसरी खबर YouTuber Elvish Yadav की और आखिर में बात करेंगे पुलिस Encounter की। तो चलिए शुरू करते हैं। फुल फॉर्म में CM Yogi, सवाल सुन नेताओं में पसरा सन्नाटा। Bhole Baba के बाद Bottle Baba, बीस रुपए में कैंसर का इलाज। एल्विश यादव को ED का समन, तेईस जुलाई को पेश होने का आदेश। पुलिस का Encounter एक्शन, नाबालिग से दुष्कर्म के आरोपी को ठोका। सबसे पहले बात CM Yogi की। यूपी के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath इन दिनों समीक्षा बैठक कर रहे हैं और समीक्षा हो रही है Lok Sabha चुनाव में यूपी में बीजेपी के खराब प्रदर्शन की। Yogi Adityanath एक कॉमन सवाल सबसे पूछते हैं कि बीजेपी को वोट कम क्यों मिले। इसी बीच CM Yogi ने अपनी एक बैठक में सवाल पूछा, हम फैजाबाद में कैसे हार गए? CM Yogi के इस सवाल पर सन्नाटा पसर गया, किसी ने कोई जवाब नहीं दिया, सभी विधायक चुप रहे। CM Yogi ने अपना सवाल फिर से दोहराया। इस बार अयोध्या से बीजेपी के विधायक ने जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मेरी विधानसभा में बीजेपी के समाजवादी पार्टी से आगे रही। विधायक वेद गुप्ता ने कहा कि पार्टी के उम्मीदवार ने संगठन से कोई तालमेल नहीं रखा। फैजाबाद Lok Sabha क्षेत्र के दूसरे विधायक ने कहा कि पार्टी के उम्मीदवार के खिलाफ माहौल बन गया था। वहीं अमेठी से इस बार स्मृति ईरानी चुनाव हार गई। उन्होंने सबसे इस हार के कारण पूछे तो दो विधायकों ने कहा कि शुरुआत से ही लग रहा था कि इस बार का चुनाव फंस गया था। बीजेपी के एक विधायक ने कहा कि पता नहीं क्यों लोग हमारे उम्मीदवार के खिलाफ हो गए थे, पार्टी के कार्यकर्ता भी इस बार उत्साह में नहीं थे। अमेठी को लेकर मीटिंग में लंबी चर्चा हुई। सुल्तानपुर में मेनका गांधी क्यों हारी, इस पर सबने अपनी बात कही। एक विधायक ने बीजेपी नेताओं के भीतरघात को लेकर जैसे ही बोलना शुरू किया, CM Yogi ने उन्हें चुप रहने को कहा। फिर उन्होंने कहा कि यही बात लिख कर दे दीजिए। बैठक में Yogi Adityanath अपने साथ पूरी फाइल लेकर बैठे थे, जिसमें हर Lok Sabha क्षेत्र के वोटों का ब्यौरा रखा था, वो भी विधानसभा के हिसाब से। साल दो हज़ार उन्नीस के Lok Sabha चुनाव के आंकड़े भी उनके पास रहते हैं। वो सबसे हार की वजह पूछते हैं और उसे नोट भी करते हैं। आपको बता दें कि यूपी के CM Yogi Adityanath अब तक सोलह Lok Sabha सीटों की समीक्षा कर चुके हैं। इस तरह की मीटिंग में विधायक, एमएलसी और सांसद बुलाए जाते हैं, लेकिन मिर्जापुर की मीटिंग में अनुप्रिया पटेल मौजूद नहीं रही। उनकी पार्टी अपना दल के विधायक बैठकों में शामिल हुए। वहीं अब Yogi Adityanath और बीजेपी नेताओं की मीटिंग को लेकर तरह तरह की चर्चाएं भी होने लगी है। बीजेपी इससे पहले 40 नेताओं की मीटिंग ग्राउंड पर भेजकर रिपोर्ट ले चुकी है। Yogi Adityanath पूरे फॉर्म में है। उन्होंने नेताओं से कहा है कि Lok Sabha चुनाव में जो होना था वो हो गया। उन्होंने सबको अभी से जनता के बीच रहने को कहा है। सब लोग सोशल मीडिया पर एक्टिव रहे। उन्होंने सुझाव दिया कि जो भी काम करें उसका प्रचार जरूर करें। CM Yogi ने कहा, अगर हम सब अभी से जुट जाएंगे तो फिर 2027 में हमें कोई नहीं हरा सकता है। Yogi Adityanath के खिलाफ विधायकों से न मिलने के आरोप लगते रहे हैं, लेकिन चुनाव के बाद वो सबसे बारी-बारी से मिल रहे हैं। उत्तर प्रदेश के Hathras कांड के बाद पूरे यूपी से लेकर देश में हड़कंप मचा है। वहीं इसी तरह के अंधविश्वास वाले दरबार कानपुर में भी देखने को मिल रहे हैं। लोगों के अंधविश्वास के चलते ढोंगियों की दुकान खूब फल और फूल रही है। लोगों के बीच ढोंगी बाबाओं के प्रति अंधविश्वास बढ़ता ही जा रहा है और इसी के चलते लोग Hathras की तरह हादसों के शिकार होते जाते हैं। कानपुर देहात के एक गांव में भी एक बाबा ने अपना माया जाल भोले भाले गांव के लोगों के बीच बिछा रखा है। जी हां, Hathras के Bhole Baba के बाद अब कानपुर के बोतल बाबा चर्चा का विषय बने हुए हैं। आपको बता दें कि कानपुर देहात के भोगनीपुर तहसील के बिल्हापुर पंचायत में एक छोटा सा गांव है चैन का पुरवा। इस गांव में हरिओम नाम का ढोंगी बाबा रहता है, जिसमें आसपास के क्षेत्र में अपना मकड़ जाल बिछा रखा है। आस्था के नाम पर अंधविश्वास के चलते हजारों की संख्या में भक्तों की भीड़ उसके वहां एकत्र होती है, जहां पर सुरक्षा के नाम पर सिर्फ कुछ सेवादार ही मौजूद रहते हैं। ऐसे में यहां पर इकट्ठा हो रही भीड़ किसी बड़े हादसे को न्योता दे सकती है। हरिओम बाबा बोतल में फूंक मारकर और तेल पर फूंक मारकर लोगों का इलाज करता है। चौंकाने वाली बात तो यह है कि पानी पर फूंक मारकर मरीज को पिलाने के बाद बाबा हरिओम कैंसर, शुगर जैसी गंभीर बीमारियों का इलाज करने का दावा करता है। हरिओम बाबा को उसके अनुयायी बोतल बाबा के नाम से भी जानते हैं। भोले भाले ग्रामीण हरिओम बाबा के झांसे में आ जाते हैं और वो उसके पास अपनी परेशानियों के हल के लिए पहुंचते हैं। बोतल बाबा की माने तो उनके दरबार में न सिर्फ आसपास के जिलों के लोग बल्कि दूर दराज के लोग भी पहुंचते हैं। बाबा का दावा है कि उनके पास दूसरे प्रदेश के लोग भी अपनी समस्या लेकर पहुंचते हैं और बाबा तेल, लौंग और पानी पर फूंक मारकर उनकी समस्याएं दूर कर देता है। लेकिन अगर तस्वीरों को गौर से देखा जाए तो पता चलेगा कि इस बाबा का असली काम पानी की बोतल, तेल की बोतल और लौंग सप्लाई करने का है। आगे खबर में बात YouTuber Elvish Yadav की, जहां एल्विश यादव की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। moneylaundering केस में ED ने YouTuber Elvish Yadav को 23 जुलाई को लखनऊ कार्यालय में तलब किया है। ये मामला रेव पार्टीज में सांपों के जहर को नशे के रूप में इस्तेमाल करने को लेकर जुड़ा है। केंद्रीय एजेंसी ने इस मामले में मई 2024 को मुकदमा दर्ज किया था। नोएडा में एल्विश यादव और अन्य संबंधित लोगों के खिलाफ धन शोधन निवारण अधिनियम के तहत एफआईआर दर्ज की गई थी, जिसके बाद लगातार पुलिस एक्शन मोड में है। अब ED ने नया समन जारी कर एल्विश यादव को लखनऊ तलब किया है। जानकारी के अनुसार एल्विश यादव को इस हफ्ते ED के लिए ऑफिस में पेश होने को कहा है, लेकिन उनकी विदेश यात्रा के कारण उन्हें तारीख को आगे बढ़ाने की मांग की थी, जिसके बाद एजेंसी ने 23 जुलाई को पेश होने का समन जारी किया। वहीं हरियाणवी सिंगर से इस हफ्ते ED ने पूछताछ की। इस मामले में एक बार फिर से पूछताछ हो सकती है, जो कि कथित तौर पर एल्विश यादव से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है। रेव पार्टी के लिए अवैध धन का इस्तेमाल ED की जांच के दायरे में है। खबर यह भी सामने आई है कि ED Elvish Yadav के साथ साथ बड़े बड़े होटल, रिजॉर्ट और फार्म हाउस के मालिकों से भी पूछताछ करेगी। आपको बता दें कि Noida Police द्वारा एल्विश यादव को गिरफ्तार किया गया था। फिलहाल वो जमानत पर बाहर है। ED ने एल्विश पर शिकंजा कसने की तैयारी कर ली है। आखिरी खबर में बात पुलिस Encounter की, जहां Noida Police ने Encounter के बाद दुष्कर्म के आरोपी को गिरफ्तार किया। आरोपी की पहचान उदयवीर के तौर पर हुई है। डीसीपी के मुताबिक सेक्टर उनतालीस की पुलिस को रेप के आरोपी उदयवीर की तलाश थी। इसी बीच पुलिस को उसके मूवमेंट की जानकारी मिली। पुलिस ने सेक्टर बयालीस के आसपास के इलाकों में ट्रैप लगाया। पुलिस से खुद को घिरता देख उदयवीर ने फायरिंग की और वो जंगल की तरफ भागने की कोशिश करने लगा। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में उसके पैर में गोली लगी और उसे गिरफ्तार कर लिया गया। आरोपी उदयवीर को पास के ही अस्पताल में भर्ती कराया है। आरोपी पी के पास से पुलिस को एक तमंचा मिला है, जिससे उसने पुलिस टीम पर गोली चलाई थी। उदयवीर ने एक डेढ़ साल की बच्ची से दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया था। पीड़िता के परिजनों ने थाना सेक्टर उनतालीस में मुकदमा दर्ज कराया। बारह घंटे के अंदर ही पुलिस ने मुठभेड़ के बाद आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि उदयवीर मथुरा का रहने वाला है। पुलिस फरार आरोपी की तलाश में कई जगह दबिश दे रही थी। नौ जुलाई को थाना सेक्टर उनतालीस पुलिस द्वारा इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस और लोकल इंटेलिजेंस की सहायता से प्राप्त लोकेशन के आधार पर उसके बारे में जानकारी जुटाई गई। पुलिस ने बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर आरोपी के सेक्टर बयालीस के जंगल में छिपे होने का पता चला, जिसके बाद इलाके की कॉम्बिंग की गई। कॉम्बिंग के दौरान पुलिस की अलग-अलग टीमें आरोपी को ढूंढ रही थी। इसी दौरान बीस साल के उदयवीर की पुलिस के साथ मुठभेड़ हो गई। आज हमने चक्रव्यूह में बात की CM Yogi की, Bottle Baba की, YouTuber Elvish Yadav की और आखिर में बात पुलिस Encounter की। चक्रव्यूह फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ।
पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।